इस वीडियो में हम निक्षय पोर्टल में डिस्पेंसेशन को जोड़ने और प्रिंट करने के बारे में जानेंगे। हाल ही में निक्षय पोर्टल में डिस्पेंसेशन को जोड़ने की अवधारणा जोड़ी गई थी। इसकी मुख्य विशेषताएँ हैं। आप उत्पाद और मरीजों को जारी की गई दवाओं की मात्रा का विवरण जोड़ सकते हैं। एक पीडीएफ फॉर्म में दवा का विवरण प्रिंट और डाउनलोड कर रोगियों के साथ साझा कर सकते हैं। पिछले डिस्पेंसेशन विवरण को कॉपी करके दोहराई जाने वाली डेटा एंट्री में लगने वाले समय की बचत करें। मरीजों द्वारा लौटाई जाने वाली दवाओं का लॉग विवरण। रिफिल ड्यू टास्क लिस्ट के ज़रिए जिन मरीजों की रिफिल देय है, उनकी सूची तक पहुंचकर मरीजों को दवाओं की समय पर डिस्पेंसेशन सुनिश्चित करें। ये मॉड्यूल उन मरीजों के लिए उपलब्ध है जिनका ट्रीटमेंट चल रहा है और जिन्हें एक परिणाम दिया गया है। ऐसे कई कारण हैं जिनकी वजह से प्रिस्क्रिप्शन मॉड्यूल को डिस्पेंसेशन मॉड्यूल द्वारा बदल दिया गया था। आइए उनमें से कुछ पर नज़र डालते हैं। जो क्षेत्र वर्तमान प्रिस्क्रिप्शन मॉड्यूल का हिस्सा थे, वे हमेशा प्रासंगिक नहीं थे। मरीजों के लिए ड्रग रिफिल कब देय था, इसके साथ कोई संबंध नहीं। पिछले प्रिस्क्रिप्शन से उत्पादों को प्रिंट और कॉपी करने का कोई विकल्प नहीं। दवाओं को कब निर्धारित किया गया था, कब दवाएँ प्रदान की गई थीं और कब खुराक शुरू की गई थी, के बीच कोई अंतर नहीं। मरीजों को जारी की गई दवाओं को वापस करने का कोई विकल्प नहीं। एडहेरेंस के लिए प्रिस्क्राइब्ड दवाओं के बीच कोई संबंध नहीं। निक्षय पोर्टल में डिस्पेंसेशन को जोड़ने और प्रिंट करने का तरीका समझने के लिए आइए पहले संबंधित क्रेडेंशियल्स का उपयोग करके लॉगिन करें। लॉगिन करने के बाद बाईं ओर पेशेंट मैनेजमेंट पर क्लिक करें और फिर ट्रीटमेंट लिस्ट अधिसूचित पर चयन करें। आपको पेशेंट मैनेजमेंट पेज पर ले जाया जाएगा, जहां आपको वांछित फिल्टर अप्लाई करना होगा और सबमिट बटन पर क्लिक करना होगा। आपको मरीजों की सूची दी जाएगी। उस मरीज पर क्लिक करें जिसके लिए आप डिस्पेंसेशन जोड़ना या एडिट करना चाहते हैं।
फिर आपको मरीज विवरण पेज पर ले जाया जाएगा। यहाँ डिस्पेंसेशन टैब पर जाएं। आपको यहाँ एक ऐड डिस्पेंसेशन बटन दिखाई देगा। इस पर क्लिक करें। आपको एक button copy product from previous dispensation दिखाई देगा। इस बटन पर क्लिक करें यदि आपने पहले मरीज के लिए दवाएं दी हैं और उन्हें कॉपी करना चाहते हैं। अब नीचे स्क्रॉल करें और आप डिस्पेंसेशन विवरण शीर्षक वाले एक अनुभाग में आ जाएंगे। यहाँ आपको प्रिस्क्रिप्शन की तारीख, डिस्पेंसेशन की तारीख, फेज, परहेज का प्रकार, वजन बैंड और वर्तमान वजन एंटर करना होगा। प्रिस्क्रिप्शन की तारीख, फेज, परहेज का प्रकार, डिस्पेंसेशन की तारीख और वजन बैंड क्षेत्र ऑटो पॉपुलेटेड नहीं है और इन्हें बदला जा सकता है। फेज और परहेज के प्रकार को बदला नहीं जा सकता। यदि कोई मरीज डीएसटीबी मरीज है तो परहेज का प्रकार उपलब्ध नहीं है। यदि वो डीआरटीबी का मरीज है तो परहेज का प्रकार उपलब्ध है। इसके बाद आपको दवा जारी करने वाली सुविधा का विवरण दर्ज करना होगा। यहाँ आपको राज्य, जिला, सुविधा प्रकार और दवा जारी करने वाली सुविधा के नाम का चयन करना होगा। राज्य और जिले के विकल्प प्रत्येक लॉगिन तक सीमित हैं। यहाँ हम कर्नाटक धारवाड़ लॉगिन का उपयोग कर रहे हैं, इसलिए हम केवल कर्नाटक और धारवाड़ को राज्य और जिले के रूप में चुन सकते हैं। अगला कदम उत्पाद विवरण जोड़ना है। यहाँ आपको स्रोत, उत्पाद का नाम, माप की इकाई और मात्रा का उल्लेख करना होगा। माप क्षेत्र की इकाई ऑटो पॉपुलेटेड है। यदि आप एक से अधिक उत्पाद जोड़ना चाहते हैं तो आप ऐड बटन पर क्लिक कर सकते हैं। अगला कदम रिफिल विवरण जोड़ना है। खुराक आरंभ करने की तारीख और डिस्पेंसेशन के दिनों की संख्या एंटर करें।
यदि आप चाहें तो रिमार्क सेक्शन में रिमार्क जोड़ सकते हैं। एक बार सभी विवरण दर्ज करने के बाद ऐड डिस्पेंसेशन बटन पर क्लिक करें। डिस्पेंसेशन जुड़ जाने के बाद आपको ऊपर दिया गया टेबल दिखाई देगा। इनमें निम्नलिखित विवरण हैं। डिस्पेंसेशन आईडी, प्रिस्क्रिप्शन की तारीख, स्रोत, फ़ेज़, उत्पाद का नाम, डिस्पेंसेशन की तारीख, डिस्पेंसेशन के दिनों की संख्या, दवा जारी करने की सुविधा का नाम और अगली रिफिल देय तिथि। सिस्टम में दर्ज किए गए डिस्पेंसेशन के अंतिम दिन के आधार पर परिणाम टैब में अंतिम तिथि अपडेट की जाती है। मरीज़ की समाप्ति तिथि बढ़ा दी जाएगी यदि डिस्पेंसेशन के लिए रिफिल नियत तिथि मरीज़ के लिए अंतिम तिथि से अधिक है। यदि किसी डिस्पेंसेशन के कारण मरीज़ की समाप्ति तिथि बढ़ा दी जाती है तो नोट्स टैब में उसी के लिए एक संबंधित नोट भी कैप्चर किया जाता है। मरीज़ के लिए डिस्पेंसेशन जोड़ने का दूसरा तरीका बाईं ओर के पैन में ऐड डिस्पेंसेशन टैब पर क्लिक करना है। जब आप ऐड डिस्पेंसेशन टैब पर क्लिक करते हैं तो आपको एपिसोड आईडी या डिस्पेंसेशन आईडी एंटर करना होगा। जब आप एपिसोड आईडी दर्ज करते हैं तो आप मरीज़ विवरण और डिस्पेंसेशन विवरण देख सकते हैं। यहाँ से आप या तो मौजूदा डिस्पेंसेशन को वापस कर सकते हैं या एक नए डिस्पेंसेशन को जोड़ सकते हैं। डिस्पेंसेशन विवरण की जाँच और प्रिंट करने के लिए डिस्पेंसेशन आईडी पर क्लिक करें। जब आप डिस्पेंसेशन आईडी पर क्लिक करते हैं तो आपको उत्पाद विवरण, रिफिल विवरण और रिमार्क्स के साथ सभी डिस्पेंसेशन विवरण देखने को मिलते हैं। डिस्पेंसेशन को प्रिंट करने के लिए टॉप पर प्रिंट डिस्पेंसेशन बटन पर क्लिक करें। जब आप प्रिंट डिस्पेंसेशन बटन पर क्लिक करते हैं तो डिस्पेंसेशन दस्तावेज़ डाउनलोड हो जाएगा। एक बार दस्तावेज़ डाउनलोड हो जाने के बाद आप डिस्पेंसेशन विवरण को प्रिंट करने के लिए अपने सिस्टम में प्रिंट कमांड एंटर कर सकते हैं। ये निक्षय पोर्टल में डिस्पेंसेशन विवरण जोड़ने और प्रिंट करने की प्रक्रिया को पूरा करता है।